Hello Coder Army, welcome to ninth day of 188 challenge. आज हम पढ़ने वाले हैं पैटर्न प्रिंटिंग का पार्ट टू। फर्स्ट पार्ट में हमने देख लिया हम कैसे क्वेश्चंस को एक पैटर्न के थ्रू सॉल्व कर रहे हैं। आज इसका लेवल मीडियम लेवल लेके जाते हैं और थर्ड पार्ट में हम हार्ड लेवल तक इसको लेके जाएंगे। आज की वीडियो हम शुरू करते हैं। आई थिंक आप सबकी तैयारी जबरदस्त चल रही होगी, रिस्पॉन्स तो मस्त आ रहा है सबका, थैंक यू उसके लिए। अब आते हैं क्वेश्चन में। अभी तक हमने सिंपल प्रिंटिंग के, पैटर्न प्रिंटिंग के क्वेश्चन देखे, अब इसको थोड़ा एक लेवल अप लेके जाते हैं। मान लो आपको प्रिंट कराना है ऐसे, ठीक, कि एक स्टार, अगले वाले में दो स्टार, अगले वाले में तीन स्टार, अगले वाले में चार स्टार और लास्ट वाले में पांच स्टार। मान लो ऐसे करके आपको पैटर्न कोई प्रिंट करवाना है। अब भैया इस टाइप के पैटर्न को हम प्रिंट करवाएंगे कैसे, अब हम वो सोचते हैं कि वो हम कैसे अचीव कर सकते हैं। पहले हमें इसको पढ़ना आना चाहिए, इसमें हो क्या रहा है। मैं फर्स्ट रो पे आया, क्या प्रिंट करना है, स्टार, कितनी बार, वन बार। सेकंड रो पे आया, क्या प्रिंट करना है, स्टार, कितनी बार, दो बार। थर्ड रो पे आया, क्या प्रिंट करना है, स्टार, कितनी बार, तीन बार। फोर्थ रो में आया, क्या प्रिंट करना है, स्टार, कितनी बार, चार बार। तो हमारा एक पैटर्न हमें बनता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। अब इसको कैसे हम स्टेप पे लिखेंगे, ठीक। सबसे पहले रो में, रो की बात करूंगा, रो इक्वल टू वन, ठीक, एक से जाएगा। सेकंड स्टेप में कहां तक जाना चाहिए उसे, भैया row less than equal to five तक। पहली रो, दूसरी रो, तीसरी रो, चौथी रो और पांचवी रो तक ही वो जाए, छठी रो में एंड, ठीक। थर्ड स्टेप में मुझे क्या करना है, जब मैं फर्स्ट रो में था तो मैं एक बार स्टार प्रिंट कर रहा था, सेकंड रो में था तो दो बार स्टार प्रिंट कर रहा था, थर्ड रो में था तो तीन बार। तो मतलब जितनी जिस रो में होऊंगा उतने स्टार मुझे प्रिंट करने हैं। तो लिख सकता हूं प्रिंट स्टार कितने टाइम, रो टाइम्स, रो टाइम्स, यही है, हाँ भैया। फोर्थ स्टेप बोल सकता हूं, अब रो को एक से इंक्रीज कर दो। जब मैंने प्रिंट कर लिया row equal to row plus one, बोल सकता हूं इसको। मान लो मैं पहली रो में था, रो इक्वल टू वन, पहली रो, क्या less than equal to five है पहली रो, हाँ भैया है। तो प्रिंट स्टार रो टाइम्स, तो रो की वैल्यू क्या थी, वन थी, तो एक बार रो प्रिंट हो गया। अब रो की वैल्यू एक से बढ़ा दो, अब मैं इस रो पे आ गया। फिर वही, फिर से ये बैक जाएगा यहाँ पे, क्या two less than equal to five होता है, उसने कहा होता है। उसने कहा प्रिंट स्टार टू टाइम्स, जितनी बार रो है, तो दो बार उसने प्रिंट कर दिया। फिर उसने कहा रो को एक से इंक्रीज कर दो, अब मैं थर्ड रो पे आ गया। फिर से वही three less than equal to five है, हाँ, प्रिंट स्टार थ्री टाइम्स, तीन बार उसको मैंने प्रिंट कर दिया। फिर से रो को एक से बढ़ा दो, चार हो गई, फोर्थ रो में मैं आ गया। फिर से वही four less than equal to five है, हाँ, प्रिंट स्टार फोर टाइम्स, चार बार प्रिंट कर दिया। फिर उसने कहा फिफ्थ वाली रो में आ जाओ, क्या five less than equal to five है, उसने कहा है, print five print star five times, तो पांच बार मैंने प्रिंट कर दिया। फिर उसने कहा रो को एक से बढ़ा दो, अब रो हो गई सिक्स, क्या six less than equal to five होता है, नहीं होता है, खत्म। यहां पे आके मेरा कोड खत्म। तो इतने आसान तरीके से हमने इस वाले पैटर्न को मैच करवा दिया जो हमें रिक्वायर्ड रिजल्ट था। अब इसको हम कोड में कैसे कन्वर्ट करेंगे, पहला वही मुझे ये लिखना है फॉर रो को कहां से कहां तक लेके जाना है भैया, रो इक्वल टू वन से जब तक रो मेरी लेस देन इक्वल टू क्या है, फाइव है, और रो को एक एक करके इंक्रीज करते रहना, यही है। हाँ भैया ये है। अब यहां पे है कि Print स्टार कितने टाइम, रो टाइम्स, जितनी बार रो है उतनी बार स्टार को Print कर दो। ठीक, मैंने row equal to one, row less than equal to five, print star row times, row equal to row plus one, यहां पे लिख दिया। अब स्टार को रो टाइम्स Print करना कैसे कर सकता हूं, इजी है। हाँ भैया इजी है। मान लो रो टाइम्स मतलब अगर मुझे किसी भी चीज को चार बार Print करना कैसे करूंगा, ऐसे लिखूंगा कि फॉर कॉलम ले लेता हूं उसका नाम, कॉलम इक्वल टू वेरिएबल तो कुछ भी ले सकते हो, वन से कहां तक रो टाइम्स Print करना है, column less than equal to row. हाँ भैया बन गया logic, column equal to column plus one. इसको ऐसे कर देते हैं, सी आउट लिख सकता हूं मैं, मुझे Print क्या करना है, स्टार, स्टार को मैंने Print कर दिया और यहां पे मैंने स्पेस भी दे दिया और यहां पे सी आउट एंडल। तो कितने आसानी से हमने अपने Code को एग्जीक्यूट करवा दिया इसमें, कितने आसानी से। मुझे क्या करना था, रो टाइम्स स्टार को Print करना था, तो मतलब रो टाइम्स पांच टाइम अगर मुझे किसी नंबर को Print करना हो तो एक से लेके पांच तक, दस टाइम करना हो तो एक से लेके दस तक, जितनी रो की वैल्यू है उतनी बार स्टार Print हो जाएगा। मैंने Code, मैंने अपना इंस्ट्रक्शन लिखे और उसको मैंने लॉजिक में बिल्कुल कन्वर्ट कर दिया। तो इतनी आसानी से हम इन क्वेश्चन को सॉल्व कर देते हैं। अब दूसरा तरीका क्या है इसको सॉल्व करने का, वो देखते हैं। देखो एक तरीका तो मैंने देख लिया, अब मुझे देखो क्या करना है, मुझे पता है ये रोज है ऐसे करके और ये कॉलम्स हैं, कॉलम्स हैं, यहां तक क्लियर है सबको। ये तो रो हो गई और ये कॉलम हो गई अपने ऐसे ऐसे करके, ये कॉलम कॉलम, ये पूरा एक कॉलम। मुझे देखना है कि मुझे रो कहां से कहां तक जा रही है। मैंने देखा मेरी रो फर्स्ट से लास्ट तक जा रही है, लेस देन इक्वल टू फाइव, तो मैंने लिख दिया, ठीक। हाँ, अब कॉलम का नंबर देखते हैं। कॉलम में मैं कर क्या रहा हूं, इसमें मैंने कॉलम को एक बार Print किया है, इसमें दो बार, इसमें तीन बार, इसमें चार बार। ये कॉलम है ना, एक दो तीन चार, एक दो, तो मतलब कॉलम को मैं कितनी बार Print कर रहा हूं, कितनी बार मैं कॉलम के ऊपर इटरेट कर रहा हूं, जितना वहां पे रो का नंबर है। पहली रो में मैंने कॉलम को एक बार Print किया, दूसरी रो में मैंने कॉलम को दो बार Print किया, तीसरी में मैंने कॉलम को तीन बार, चौथे में चार बार। तो मैंने वही लिख दिया फॉर कॉलम इक्वल टू वन से column less than equal to row, column equal to column plus one, ठीक। और क्या Print करना था, स्टार को, तो उसने स्टार को Print कर दिया। ऐसे करके भी आप अपने Code को एग्जीक्यूट इजीली करवा सकते हो। अब हम जाते हैं इसके एक्चुअल इंप्लीमेंटेशन में। अब हमको अपने Code को Print करना है, तो देखते हैं कैसे हम अपने लॉजिक को Print कराते हैं। सर सबसे पहले हमें पता है कि हमें रो लेनी है और कॉलम लेनी है, ठीक। अब रो कहां से कहां तक चलेगी भैया, रो चलेगी वन से लेके रो Less than equal to five तक row equal to row plus one, ठीक। उसके बाद भैया कॉलम चलेगा, तो कॉलम कहां से कहां तक चलाना है, कॉलम इक्वल टू वन से जब तक कॉलम क्या हो, less than equal to row हो, ठीक। और column equal to column plus one, इस टाइप से। और सी आउट कर दो अपने स्टार को, तो स्टार को हमने प्रिंट करा दिया और वहीं पे हमने स्पेस दे दिया जो हमने प्रीवियस उसमें भी देखा था प्रीवियस लेक्चर्स में। और जैसे ये खत्म हुआ तो सी आउट एंड एल कर दो। ओके, अगर मैं इसको रन करता हूं तो देखते हैं हमारा रिजल्ट क्या आता है। तो हमने देखा जो हमारा रिक्वायर्ड रिजल्ट था वो हमने ऑब्टेन कर लिया। हम एक साथ भी लिख सकते हैं, अलग अलग भी लिख सकते हैं। अब देखो मैंने यहाँ पे स्पेस ज्यादा दे रखा है तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ, एक स्पेस कम करके। ओके, और यहीं पे मैं एक बार स्पेस भी दे सकता हूँ और इस वाले को हटा भी सकता हूँ। तो कैसे भी आप इसको एग्जीक्यूट करवा सकते हो, वो आपके ऊपर है कि मुझे इसको कैसे एग्जीक्यूट करवाना है। तो अगर मैं इसको ऐसे करूं तो फिर भी मेरा आंसर वही आएगा। तो इस तरीके से हमने इस pattern को प्रिंट करवाया। अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में। मान लो आपको ये Pattern Print करना है, one one two one two three pattern, मतलब आप समझ गए हो कि कुछ pattern कुछ रिलेशनशिप मुझे इसमें निकालना है और मैं अपने आंसर को अचीव कर लूंगा। अब मान लो मुझे ये करना है, फिर से हम इसको अपने ओल्ड मेथड से रीड कर रहे होंगे। मैं फर्स्ट रो पे गया, ठीक है, क्या प्रिंट कराना है, वन, कितनी बार, एक बार। मैं सेकंड रो पे गया, क्या प्रिंट कराना है भैया, वन टू, कितनी बार, दो बार। मैं थर्ड रो पे गया, क्या क्या प्रिंट कराना है, वन टू थ्री, कितनी बार, तीन बार, वन टू और थ्री, ठीक। मैं फोर्थ रो में गया, क्या प्रिंट कराना है भैया, वन टू थ्री फोर। मैं फिफ्थ रो में गया, क्या प्रिंट कराना है, वन टू थ्री फोर फाइव, कितनी बार, पांच बार। तो मैं बोल सकता हूं फर्स्ट स्टेप वही होगा अपना, रो इक्वल टू वन होगा, फर्स्ट रो से इस रो तक आएगा। सेकंड में जब तक मेरी row less than equal to five रहे तब तक आपको चलते जाना है। हाँ भैया, अब यहां पे मुझे देखना है, अब पिछले वाले क्वेश्चन में तो हम सिर्फ स्टार प्रिंट कर रहे थे, लेकिन यहां पे मुझे क्या प्रिंट करना है, one one two one two three one two three four, मतलब जिस रो में मैं जा रहा हूं उतनी टाइम तो मुझे प्रिंट करना ही है। मैं पहली रो में गया था एक प्रिंट, दूसरी रो में गया तो one two print, third row में गया तो वन टू थ्री प्रिंट। तो मैं क्या बोल सकता हूं यहां पे कि प्रिंट करो कहां से कहां तक, प्रिंट वन से लेके रो तक प्रिंट करो। और फोर्थ स्टेप में row equal to row plus one बोल सकता हूं ये वाला। ये क्या लिखा अभी आपने, मैंने कहा मैं फर्स्ट रो में था तो मुझे कहां तक प्रिंट करना था, मुझे पता है स्टार्टिंग वन से ही होनी है, कहां तक प्रिंट करना है, वन तक ही। रो नंबर क्या है, वन। सेकंड रो में था, कहां कहां तक प्रिंट करना है, टू तक, वन से लेके टू तक। थर्ड रो में था, कहां से कहां तक प्रिंट करना है, वन से लेके थ्री तक। तो मैंने रिलेशन निकाल दिया, क्या निकाल दिया, एक रिलेशनशिप निकाल दिया। मुझे पता फर्स्ट नंबर तो वन ही होने वाला है, लास्ट नंबर वो कहां तक जाएगा वो मुझे पता करना था, तो मैंने लिख दिया रो तक, थर्ड रो में थ्री तक जा रहा हूं, फोर्थ रो में फोर तक, तो वन टू थ्री फोर को प्रिंट करना है। फिफ्थ रो में one two three four five, five तक प्रिंट करना है, तो print one to row. Clear logic, clear? Code को कन्वर्ट कर सकते हैं, हाँ भैया कर सकते हैं। हमने देख लिया, देख लिया। आ जाते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे कैसे लिखे गए, फॉर रो इक्वल टू वन से row less than equal to five, row equal to row plus one. ठीक, हाँ भैया ये आगे समझ। अगला print one to row, print one से रो तक प्रिंट करो और जैसे ही हो जाएगा सी आउट एंडल लगा दो। ये मुझे लगाना पड़ता है बस, ताकि मैं नेक्स्ट रो पे आ पाऊं। मान लो पहले रो में मैंने वन से वन प्रिंट किया, ठीक है, तो उसके बाद मैं नेक्स्ट रो में आ गया। फिर मैंने वन से टू प्रिंट किया तो मैं नेक्स्ट रो में आ गया। फिर मैंने वन से थ्री प्रिंट किया तो मैं नेक्स्ट रो में आ गया। नेक्स्ट रो में आने के लिए ये सी आउट एंडल लगा रखा है। जैसे ही मैं इसको प्रिंट कर दूंगा। अब प्रिंट वन टू रो कैसे प्रिंट होगा, एक से लेकर रो तक, भैया बहुत आसान है। फॉर कॉलम इक्वल टू वन से स्टार्ट कर देता हूं, जब तक column less than equal to row हो और column equal to column plus one. हाँ भैया, सी आउट क्या लिखना है सी आउट में, भैया जो कॉलम होगा, ठीक, और उसके बाद थोड़ा सा स्पेस दे देना ताकि स्पेस अच्छे से दिखे। और यहां पे मैंने सी आउट एंडल लिख दिया। अभी एग्जीक्यूट कैसे हो रहा उसको हम देख लेते हैं। ऐसे ऐसे हमने कोड लिखा। अब इसको एक बार ड्राई रन करके देखते हैं कि ड्राई रन में कैसे दिखेगा अपने को। तो भाई अगर मैं यहां से स्टार्ट करूं इस वाले से, ठीक, यहां पे मेरा क्या है, रो इक्वल टू पहले वन हुआ, उसने क्या किया, one less than equal to five है, उसने कहा है, तो मैं अंदर आ गया। उसने कहा कॉलम को वन से इनिशियलाइज करो, ये हो गया। क्या column less than equal to row है, क्या मेरा one less than equal to one है, उसने कहा है, तो उसने कहा सी आउट कॉलम, जो भी कॉलम है उसको प्रिंट कर दो, तो मैंने वन प्रिंट कर दिया। उसके बाद कॉलम की वैल्यू एक से इंक्रीज हो गई, अब कॉलम बन गया है टू। क्या two less than equal to one है, क्या two less than equal to one है, उसने कहा नहीं है। अगर मैं यहाँ पे वन लिख दूं, इसको ऐसे लिख दूं टू, नहीं है, तो इसने लूप ब्रेक कर दिया, सी आउट एंडल, अब वो यहां पे आ चुका है, ठीक है, नेक्स्ट लाइन पे। फिर, फिर से मैं ऊपर गया, उसने रो की वैल्यू एक से इंक्रीज कर दी, पहले वन थी अब टू कर दिया, ठीक। इसको अभी रब कर लेते हैं, इसको रब कर लेते हैं। फिर से वही कहानी, फिर वो यहां पे आएगा, पहले कॉलम को वन डालेगा, ठीक। जब कॉलम के अंदर वन डाला, फिर इसने चेक करा क्या one less than equal to two है, उसने कहा है, कॉलम को प्रिंट कर दो, तो वन प्रिंट कर दिया, स्पेस मिल गया। फिर से कॉलम की वैल्यू अब टू हो गई है, two less than equal to two है, उसने कहा है, तो उसने कहा उसको प्रिंट कर दो। फिर से कॉलम की वैल्यू अब थ्री हो गई, क्या three less than equal to two है, भैया नहीं होता। क्या three less than equal to two है, नहीं होता है। लूप ब्रेक, उसने कहा सी आउट एंडल, अगले वाले में आ जाओ। फिर से मैं ऊपर गया, ठीक है, जैसे ये लूप खत्म हुआ, रो को उसने एक से इंक्रीज कर दिया। फिर वो यहां पे आया, three less than equal to five होता है, उसने कहा होता है, वो यहां पे आया, कॉलम में वन डालो तो इसको हटा के वन आ जाएगा।
फिर वही, क्या one less than equal to three है, तो आप समझ गए होंगे कि वन टू और थ्री तक प्रिंट करने वाला है। फिर वो नेक्स्ट लाइन पर आ जाएगा, ठीक, फिर रो की वैल्यू एक से इंक्रीज हो जाएगी तो वो बन जाएगा फोर। क्या four less than equal to five है, उसने कहा है। कॉलम इक्वल टू वन से कहां तक, फोर तक प्रिंट कर दो, तो one two three four print हो जाएगा। सेम फिर से एंडल लगेगा, यहां पे आएगा। अब रो की वैल्यू बन जाएगी पांच, यहां पे आया क्या वन से लेके पांच तक की वैल्यू प्रिंट करो, ठीक, उसने कहा अगली लाइन पे आ जाओ। फिर रो की वैल्यू एक से इंक्रीज हो जाएगी। क्या six less than equal to five होता है, उसने कहा नहीं होता है, उसने कहा लूप ब्रेक, बाहर आ जाओ। और इस तरीके से मैंने अपने सारे नंबर प्रिंट करा दिया। आई थिंक ये लॉजिक सबको क्लियर हो गया होगा। हमने ड्राई रन करके भी अच्छे से इसको देख लिया। तो बताओ चमक रहा है नहीं चमक रहा कॉन्सेप्ट? लग रहा है आसान है पैटर्न प्रिंटिंग। सिर्फ जो मैं मुंह से बोल रहा हूं वही मुझे करना पड़ रहा है, सिर्फ मुझे पैटर्न ढूंढने पड़ रहा है। अगर मैं आपको गेस करने के लिए बोलूं, गेस करने के लिए कि इसके बाद क्या आता, आप कुछ तो बोलते हैं one two three four five six, मैं बोलता उसके बाद one two three four five six seven, तो आप गेस कर पा रहे हो। तो कुछ तो लॉजिक बना होगा आपके दिमाग में, आपने कुछ तो पैटर्न पकड़ा होगा, भले अनकॉन्शियसली आपको पता चल रहा है, पर कंप्यूटर की लैंग्वेज उसको कैसे समझाएंगे वो हम इसको प्रोग्राम के थ्रू समझाते हैं कि पहली रो में एक प्रिंट, अगली रो में दो प्रिंट, कहां से कहां तक, वन से टू तक, थर्ड रो में तीन प्रिंट, कहां से कहां तक, वन से थ्री तक। ऐसे करके मैं उसे समझा रहा हूं। जिस रो में उतने नंबर आपको प्रिंट करने। अगर मैं आपको बोलूं आपको ट्वेल्थ रो में आप क्या प्रिंट करोगे, तो आप बोलोगे भैया वन से लेकर ट्वेल्थ तक। कैसे पता चला? पूछो कुछ क्वेश्चन, वही लॉजिक यहाँ पे इंप्लीमेंट हो रहा है। अब सेकंड वाले का हम सॉल्यूशन देखते हैं। इसको पहले हटा देते हैं, ठीक। तो सबसे पहले सेकंड वाले में भी जो मुझे प्रिंट कराना है one one two one two three, तो सबसे पहले रो और कॉलम हम ले लेते हैं, रो और कॉलम इस टाइप से। तो मैंने लिख दिया कि जब तक मेरी row equal to one, row less than equal to five, row equal to row plus one, ठीक। अब मैं कॉलम के पार्ट पे आ जाता हूं कि फॉर कॉलम कहां से कहां तक चलेगा, भैया कॉलम चलेगा वन से लेके कॉलम जब तक less than equal to row हो, है ना, और column equal to column plus one, simple है, हाँ भैया सिंपल है। और सी आउट कर दूंगा कॉलम को क्योंकि वही मुझे प्रिंट कराना था। आइए मैंने स्पेसिंग दे दी यहां पे और सी आउट एंडल। तो एक बार इसको रन कर लेते हैं और देखते हैं अपना सक्सेसफुली रन हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो हमने देखा ये सक्सेसफुली रन हो रहा है, one one two one two three one two three four five, okay. अगर आप यहाँ पे फाइव से जगह अगर सिक्स दे देते हैं तब क्या आउटपुट आएगा, एक बार गेस करिए। अगर मैं आपको सिक्स दे देता हूं, एक बार गेस करो, ऐसे ही आप सीखोगे, ओके। अगर मैं इसे क्लियर कर देता हूं तो देखो, अगर आपने ये गेस किया है तो बिल्कुल सही किया है कि ये वन से लेके सिक्स तक वाले को प्रिंट करेगा। और अगर मैं रो इक्वल टू वन की जगह ये कर दूं तब क्या आंसर आना चाहिए। इस टाइप की चीजें ना आप करता रहा करो कि यहाँ पे मैं कुछ डाल दूं, यहाँ पे कुछ डाल दूं, तब आप, ताकि आप अपने रिजल्ट को गेस कर पाओ। तो मैंने देखा अगर उसको डालता हूं तो मेरे पास आ रहा है one two one two three one two three four one two three four five one two three four five six, ठीक। तो मेरा वन वाला गायब हो गया, क्यों हुआ वो आप सोचो, ओके। तो इस तरीके से हम अपनी कोडिंग को इंप्रूव कर सकते हैं। जब तक मैं इनके साथ खेलता रहूंगा, छोटा मोटा ना गेम हूं, तो आपको भी मजा आएगा, मुझे भी मजा आएगा। ऐसे ही हम पैटर्न को अच्छे से सीख पाएंगे। इसको डिबग करते रहो।
अब हम देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। भैया वन, ठीक है, फिर टू टू प्रिंट करना है, फिर थ्री थ्री प्रिंट करना है, फिर फोर फोर प्रिंट करना है, और फिर five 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 five. हमने देख लिया, हमने देख लिया क्या कैसे पैटर्न बन रहा है। अगर मैं आपको बोलूं कि टेंथ रो में क्या प्रिंट होगा, तो आप बोलोगे भैया टेंथ रो में टेन बार टेन प्रिंट हो जाएगा। सिंपल है, कुछ सोचा आपने। मैं बोलूंगा आपको फोर्टी रो में क्या प्रिंट होगा, आप बोलोगे भैया फोर्टी रो में फोर्टी फोर्टी बार प्रिंट हो जाएगा। यही बोल रहे हो आप, यही बोल रहे हो। तो वही लॉजिक हमें यहां पर एप्लीकेट करना है कि भैया रो इक्वल टू वन से कहां तक कहां तक जाना है, row less than equal to five तक, है ना। कि पहली रो में क्या प्रिंट करना, वन, कितनी बार, एक बार। अगली रो में क्या प्रिंट करना, टू, कितनी बार, दो बार। अगली रो में क्या प्रिंट करना, तीन, कितनी बार, तीन बार। अगली रो में क्या प्रिंट करना, चार, कितनी बार, चार बार। तो वही लॉजिक मैं यहां पे लिख सकता हूं कि रो इक्वल टू वन से कब तक, row less than equal to five. ठीक, थर्ड स्टेप क्या प्रिंट करना, क्या प्रिंट करना पड़ता है, प्रिंट रो, रो को प्रिंट कर दो, जो ये रो का जो भी नंबर होगा वहां पे, प्रिंट रो नंबर कितने टाइम्स, रो टाइम्स बोल सकता हूं। अब फोर्थ में रो को इंक्रीज कर दो। क्या मैं ये लॉजिक बोल सकता हूं, ये बोल सकता, बताइए भैया। ये समझ नहीं आया ये क्या लिखा हुआ है। मैंने कहा प्रिंट रो नंबर, जिस रो में हो उस रो नंबर को प्रिंट कर दो, कितनी बार, रो टाइम्स, जितनी वो रोज है। मतलब मैं अगर थर्ड रो में हूं मान लो, तो कह रहा है प्रिंट रो नंबर, रो का नंबर क्या है यहां पे थ्री, तो थ्री को थ्री टाइम्स प्रिंट कर दो, एक दो तीन। प्रिंट क्या करना है वो मुझे क्लियर है, कितनी बार करना है वही मुझे यहां से मिल जाएगा। ठीक, मुझे पता चल गया कि मुझे अपने लूप को इतने टाइम चलाना है, रो टाइम्स, और क्या प्रिंट करना है वो भी मुझे पता चल चुका है, ये मुझे क्लियर है। तो मैं अगर इसमें Code लिखने की कोशिश करूं कि फॉर रो इक्वल टू वन से row less than equal to five, row equal to row plus one, यहां तक तो आपको समझ आ गया। कितने टाइम चलाना है भैया, रो टाइम चलाना है अंदर। तो for column equal to one से लिख सकता हूं कहां तक, रो तक, लूप रो टाइम चलेगा ना, हाँ भैया। Column equal to column plus one. अब प्रिंट क्या करना है, प्रिंट क्या करना है भैया, रो नंबर, तो सी आउट रो और सी आउट एंडल इसके बाहर।
ये लॉजिक क्लियर, ये लॉजिक क्लियर कैसे हमने करा? ड्राई रन करके बताऊं? हाँ भैया एक बार बता दो। ड्राई रन बहुत इजी है। मैंने क्या कहा भैया रो नंबर क्या है आपका? भैया वन है। अंदर आया कॉलम इक्वल टू वन, ठीक है ठीक है। उसने कहा जब तक मेरा one less than equal to one रहे, सी आउट रो, रो को प्रिंट कर दो। रो क्या था पहले? वन, तो वन प्रिंट हो गया। फिर कॉलम की वैल्यू एक से इंक्रीज हो गई, दो हो गई। क्या two less than equal to one होता है? क्योंकि वाली कंडीशन चेक हो रही है ना, column less than equal to row. क्या two less than equal to one होता है? उसने कहा नहीं होता। उसने कहा बाहर आ जाओ, सी आउट एंडल, मैं यहां पे आ गया। इस वाली लाइन में प्रिंट करा था, अब यहां पे आ गया। उसने कहा चलो अब यहां पे आ जाओ, रो की वैल्यू एक से बढ़ा दो, एक से बढ़ गई दो। क्या टू लेस, क्या two less than equal to five होता है? उसने कहा होता है। अंदर आओ, कॉलम की वैल्यू सबसे पहले वन बनाओ, इनिशियलाइज कराओ। तो जितनी बार अंदर आता है उतनी बार इनिशियलाइज होता है। फिर से वही, क्या one less than equal to two है? उसने कहा है। तो सी आउट रो, जो भी रो का नंबर है, ठीक। फिर गया वो टू हो गया। क्या two less than equal to two होता है? उसने कहा होता है। उसने कहा सी आउट रो। फिर कॉलम की वैल्यू एक से इंक्रीज हो गई यहां से। क्या three less than equal to two होता है? Three less than equal to two नहीं होता भैया। Loop break, C out endl, उसने कहा अगले में ले आओ। फिर से मैं ऊपर गया, रो की वैल्यू एक से इंक्रीज कर दी। फिर वो यहां पे आया, नहीं पहले उसने कंडीशन चेक करी, क्या three less than equal to five होता है? उसने कहा होता है। उसने कंडीशन चेक करी, column equal to one, column में वन डाल दो पहले, तो कॉलम में पहले मैंने वन डाल दिया। फिर उसने कहा क्या one less than equal to row होता है? One less than equal to three होता है? उसने कहा होता है। तो उसने कहा रो को प्रिंट कर दो। तो रो, रो की वैल्यू क्या थी? थ्री थी, प्रिंट कर दी। तो ये कितनी बार प्रिंट हो जाएगी? तीन बार। फिर ऐसी अगर आप इसको ड्राई रन करते रहोगे तो चार बार, और फाइव भी फाइव बार। ऐसे करके मैंने अपने रिजल्ट को ऑब्टेन किया। जो हम दिमाग में सोच रहे हैं वैसे ही पैटर्न इसमें बन रहे हैं कि मैं पहली रो में जा रहा हूं तो मुझे उतनी बार उसको प्रिंट कराना है, ठीक। बस अब हम Code part में इसके चलते हैं। अब आते हैं हम अपने थर्ड क्वेश्चन में, देखते हैं उसमें हमने क्या किया है। पहले प्रीवियस वाले को हटा देते हैं। अब सबसे पहले मुझे क्या चाहिए? रो और कॉलम जो प्रीवियस में चाहिए था। फिर फॉर रो इक्वल टू वन से row less than equal to five, okay minus कर दिया मैंने, और row equal to row plus one. भैया कोडिंग बहुत ईजी लग रही है अब, अब मुझे लग रहा है पैटर्न में मैंने मास्टरी हासिल कर ली है। अब कॉलम कहां से कहां तक चलेगा? कॉलम इक्वल टू वन से column less than equal to row तक, ठीक, और column equal to column plus one. हाँ भैया आ गया समझ। और सी आउट क्या कर दूंगा? रो को, जो रो का नेम है, तो वहां पे स्पेसिंग भी दे देते हैं। स्पेसिंग दूंगा तो मुझे पता है वो चिपक चिपक के आ जाएंगे, जैसे तुम चिपको ना मेरे लेक्चर से वैसे ही वो भी चिपक जाएगा। तो इसको क्लियर कर देते हैं, इसको रन कर लेते हैं, देखते हैं अपना आउटपुट क्या डिजायर्ड आउटपुट आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो हमने देखा one two two three three four four five five, ये मुझे आउटपुट में चाहिए था, वही मुझे आ गया। अगर मैं यहाँ पे फाइव की जगह टेन कर दूं तो क्या आंसर आना चाहिए बताइए?
अगर मैं यहाँ पे टेन कर देता हूं तो बिल्कुल सही गेस किया आपने, one two two three three up to ten ten तक ये आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो जो आउटपुट मुझे चाहिए था वो मुझे इजीली मिल पा रहा है। I think यहां तक सबको मजा आ रहा होगा कि भैया यार पैटर्न प्रिंटिंग अब इजी सा लग रहा है। अगर इजी लग रहा ना, जो जो लाल रंग का बटन है ना उसको चमका चमका के सफेद कर दो, ठीक है, लाइक कर दिया करो वीडियो, थोड़ा मोटिवेशन बना रहता है। चलो स्टार्ट करते हैं आगे। अगला है one two one three two one four three two one और five four three two one. ये प्रिंट कराना आपको स्क्रीन पे। कैसे प्रिंट कराओगे भैया? यार अगर मैं आपको बोलूं, मैं आपको बोल रहा हूं कि आपको टेंथ रो में प्रिंट कराना, आप क्या प्रिंट कराओगे? एक बार गेस करो। गेस कर लिया, ten nine eight seven six five four three two one, मतलब जिस रो में हूं वहां से मैं स्टार्ट कर रहा हूं, कहां तक जा रहा हूं, वन तक। ये क्लियर है? अगर मैं आपको बोलूं थर्टी रो में आप क्या प्रिंट करोगे, आप बोलोगे भाई thirty, twenty nine, twenty eight, twenty seven, twenty six up to one. ये क्लियर है? हाँ। कैसे पता चल रहा है कि पहला नंबर कौन प्रिंट होगा? भैया जो रो नंबर है। मैंने कहा भाई वही सेम लॉजिक यहां पे भी लगाना है, कोई अलग नहीं लगाना। पहला रो कहां से कहां तक जाएगी भैया? रो इक्वल टू वन से स्टार्ट होगा। कहां तक प्रिंट कराना है भैया? Row less than equal to five. ठीक ठीक। अब थर्ड स्टेप में मैं यहां पे हूं मान लो, ठीक है, मुझे कहां से कहां तक प्रिंट कराना है? प्रिंट, आप इसको कितने भी लॉजिक से लिख सकते हो, अलग अलग लॉजिक हो सकता है। मैं आपको हर बार अलग अलग लॉजिक से आपका दिमाग घुमाने की कोशिश कर रहा हूं। प्रिंट रो से वन तक का नंबर प्रिंट कर दो, यही है, रो से वन तक का नंबर प्रिंट कर दो। अब फोर्थ में रो को एक से इंक्रीज कर दो, यही तो कर रहा हूं, यही तो कर रहा हूं मैं। अगर इस रो में आया मान लो थ्री, थर्ड रो में, तो कह रहा है कि print three two one, three two one print कर दो। मैं फिफ्थ में आया, देखो पैटर्न वालों को ना ऐसे ही पकड़ना है मुझे। आप जो आपको लिखा रहता है और आप अपने दिमाग में सोचो कि अगर मुझे बार बार रो को बोले कि उसमें कैसे प्रिंट करना है, तो सोचो उसमें कैसा पैटर्न वो प्रिंट हो रहा है, पहला नंबर कहां से जा रहा है, लास्ट कहां तक मुझे प्रिंट करना है। इनको अगर आप पकड़ लोगे तो आपका लॉजिक क्लियर हो जाएगा। मुझे पता है कि पहला नंबर वही होगा, कौन सा होगा, जो रो नंबर है वहां पे, और खत्म वो हमेशा वन पे ही हो रहा है। ये मेरा लॉजिक क्लियर है। अगर मैं पिछले क्वेश्चन की बात करता इसमें अगर मैं आपको जब भी बोल रहा था कि आपको क्या प्रिंट करना है टेंथ रो पे, तो आपको आप बोले थे टेन बार टेन प्रिंट करना है, ट्वेल्थ रो में ट्वेल्व बार ट्वेल्व प्रिंट करना है, तो मैं वो यहां पे भी वही लॉजिक लगा सकता था, सेम लॉजिक लगाया था मैंने, ठीक, कि प्रिंट रो नंबर कितनी बार, रो टाइम्स। वही आपको करना है हर क्वेश्चन में, देखो और लॉजिक क्रिएट करो बस। तो भाई अगर मैं इसको बात करूं, मुझे पता है कहां से कहां जाना मुझे, रो इक्वल टू वन से row less than equal to five, row equal to row plus one, ठीक है। हाँ भैया, इसको देख लेते हैं, प्रिंट रो से वन तक की वैल्यू प्रिंट करानी है, फोर से लेके वन तक की वैल्यू प्रिंट करानी है। कैसे कराऊंगा भैया? फॉर कॉलम को इनिशियलाइज करूंगा किससे? रो से, ठीक है। Column greater than equal to होना चाहिए वन तक, और कॉलम होगा एक एक करके डिक्रीज हो रहा है ना नंबर, हाँ भैया, बस सी आउट कॉलम और सी आउट एंडल। क्या कह रहा था कि रो से लेके वन तक के नंबर प्रिंट कराओ, एन से लेके वन तक का नंबर, एन से वन कैसे प्रिंट कराता है? ऐसे कराता ना, कॉलम इक्वल टू एन से जब तक column greater than equal to one हो, column equal to column minus one. कि पहले मैंने फाइव प्रिंट कराया, फिर उसको एक डिक्रीज किया, फिर फोर, फिर फोर को एक डिक्रीज किया थ्री, थ्री को एक डिक्रीज किया टू, टू को डिक्रीज किया वन, वन पे आके रुक जाना था। ऐसे करके सेम लॉजिक मैंने यहाँ पे क्रिएट किया। अगर इसको यहां से बोलूं कि रो इक्वल टू वन है, हाँ, one less than equal to five है, हाँ, कॉलम में रो की वैल्यू डाल दो, रो की वैल्यू क्या है वन, क्या one greater than equal to one है? उसने कहा है, तो उसने कहा कॉलम को प्रिंट कर दो, वन प्रिंट हो गया। फिर उसने कहा कॉलम को एक से घटा दो, फिर से क्या zero greater than equal to zero होता है? भैया नहीं होता है, तो लूप खत्म, सी आउट एंडल, अब वो यहां पे आ गया। फिर से रो की वैल्यू एक से इंक्रीज हो जाएगी, दो हो गई। क्या two less than equal to five होता है? होता है, तो उसने कहा कॉलम में रो की वैल्यू डाल दो, तो ये टू हो गया, ठीक। अब फिर से वही, क्या two greater than equal to one होता है? उसने कहा होता है, उसने कहा कॉलम को प्रिंट कर दो, प्रिंट कर दिया। फिर उसने कहा कॉलम को एक से डिक्रीज कर दो, वन। क्या one greater than equal to one होता है? उसने कहा होता है, कॉलम को प्रिंट कर दो, कॉलम प्रिंट हो गया। फिर आपने कॉलम की वैल्यू एक से डिक्रीज कर दी, क्या zero greater than equal to one होता है? नहीं होता है, तो उसने कहा loop break, C out endl, वो अब यहां पे आ गया। फिर रो की वैल्यू एक से इंक्रीज कर दो, क्या three less than equal to five होता है? होता है। फिर वही कॉलम के अंदर क्या डाल दो, रो की वैल्यू, तो कॉलम की वैल्यू है थ्री, तो उसने कहा वही फिर से थ्री से लेके वन तक के नंबर प्रिंट कर दो। फिर अगले में फोर से लेके फाइव से लेके ड्राई रन करोगे समझ आ जाएगा। इनिशियल में कुछ बच्चों को दिक्कत हो सकती है, और एक बार ये दिक्कत सॉल्व हो गई उसके बाद आपका दिमाग ना सबकॉन्शियसली चलेगा। अगर मैं आज आपको बोलूं सेवन प्लस सिक्स कितना होता है, बहुत बच्चों ने गेस कर लिया होगा भैया थर्टीन। ये भी कुछ दिन बाद, दस पंद्रह दिन बाद आपके लिए ऐसी हो जाएगा। टाइम देने का टाइम है। छोटे में कैसे करते थे, डंडी डंडी खींचते थे ऐसे करके, एक दो तीन चार पांच छह सात ऐसे ही करते थे। फिर एक एक छह ऐसे खींचता था मैं, एक दो तीन चार पांच छह, फिर मैं गिनता था one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen, ऐसे करके छोटा बच्चा आंसर निकालता था। निकालता नहीं निकालता था, याद है बचपन के दिन। तो हमें लगता था यार ये कितना टफ है। वैसे ही यहाँ पे होगा, थोड़ा बहुत एक बार लॉजिक का लिंक बन गया, कोड लिखना बहुत आसान हो जाता है। चलो अब इसके कोड पाथ में कूदते हैं।
अब हम अपने जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसको करते हैं, जिसमें हमें प्रिंट करना है फर्स्ट रो में वन, फिर टू वन, फिर थ्री टू वन, फिर फोर थ्री टू वन। तो उसको हम कैसे एग्जीक्यूट करेंगे उससे देख लेते हैं। पहले इस पार्ट को हटा देते हैं। रो कॉलम तो अपना फिक्स है, वो तो आएगा ही आएगा भैया, कुछ भी हो जाए। तो मैंने कहा चलो चमकाते हैं। तो मुझे पता कितनी रो मुझे प्रिंट करनी है, पांच। तो रो इक्वल टू वन से row less than equal to five, row equal to row plus one, ये भी कर सकता हूं मैं। हाँ भैया कर सकते हो। तो मैंने कहा ये यहां पे लिख दो ऐसे करके, हाँ भैया लिख दिया। अब यहां पे मुझे प्रिंट कराना है वन, फिर अगले लाइन में टू वन, अगले लाइन में थ्री टू वन। तो उसका लॉजिक ऑलरेडी हम देख चुके हैं कि कॉलम इक्वल टू कहां से स्टार्ट होगा, रो से। कब तक कॉलम, जब तक column greater than equal to क्या रहे वन, और column equal to column minus one, ये मैंने लिख दिया। और सी आउट क्या कराना मुझे, जो मेरा कॉलम की वैल्यू है उसी को मुझे प्रिंट करा देना बस। और जैसे ही हो जाएगा सी आउट एंड एल, खत्म। इस प्रीवियस वाले को हटा देते हैं अपन लोग और इसको रन करवा देते हैं। तो मैंने देखा जो मुझे आउटपुट चाहिए था one two one three two one four three two one five four three two one, वो मुझे अपने डिजायर रिजल्ट में यूं मिल गया। अब इसके अराउंड भी खेलते रहो आप कि इसको अगर मैं सिक्स कर दूंगा तो क्या आंसर आएगा। तो मैं देख पा रहा हूं कि वन टू वन, तो एक रो एक्स्ट्रा आ गई six five four three two one. तो जैसे माइंड में गेस करते हैं वैसे हम यहाँ पे आउटपुट क्रिएट करते रहते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम करने वाले हैं वो होगा हमारा ये A B B C C C D D D D E E E E E, ये मुझे प्रिंट कराना है। लॉजिक सेम होगा। फर्स्ट रो में क्या प्रिंट करना है, ए प्रिंट करना है, कितने टाइम, एक टाइम। सेकंड रो में क्या प्रिंट करना, बी, कितने time, two times. Third row में क्या प्रिंट करना, सी, कितने time, three times. Fourth row में क्या प्रिंट करना, डी, कितने time, four time. Fifth row में क्या प्रिंट करना, ई, कितने टाइम, फाइव टाइम्स। सिक्स्थ रो में क्या प्रिंट करना होगा भैया, एफ, कितने टाइम भैया, सिक्स टाइम। सेवंथ रो में क्या प्रिंट करना होगा, जी, कितने टाइम, एट, सेवन टाइम्स। कैसे गेस किया, कैसे गेस किया, मैं कैसे समझ पा रहा हूं कि वन मतलब ए होगा। सेकंड रो में मुझे बी प्रिंट करना है, थर्ड रो में मुझे सी प्रिंट करना है, डी में मुझे डी प्रिंट करना है, सॉरी उल्टा लिख दिया, फोर्थ मतलब मुझे डी प्रिंट करना है, फिफ्थ मतलब मुझे ई प्रिंट करना है। ये क्या, ये रिलेशन निकल रहा होगा कुछ कि मुझे वन को ए में कन्वर्ट करना है, टू को बी में, थ्री को सी में, फोर को डी में, फिफ्थ को ई में। मुझे पता है मैं बहुत आसानी से इसको कर सकता हूं, बहुत आसानी से। अब इसके लॉजिक पार्ट में आते हैं। पहले मुझे पता है रो तो वही है, रो इक्वल टू वन है। कब तक रो को जाना है, जब तक less than equal to five ना हो भैया।
ठीक, प्रिंट क्या करना है, प्रिंट क्या करना है भैया, पहली रो में ए को प्रिंट करना था, दूसरी रो में बी को, तीसरी में सी को, चौथी में डी को और फिफ्थ में ई को। तो अभी थर्ड जो प्रिंट करना है, मान लो उसको एक्स मान लेते हैं, प्रिंट नेम, मान लो मुझे नेम को प्रिंट करना है, ठीक है, कितने टाइम्स करना है, रो टाइम्स, रो टाइम्स मुझे इसको प्रिंट करना है, ठीक, जितना भी रो का नंबर है थर्ड रो में तीन बार प्रिंट करा, किसको, इस नेम को। अब ये नेम कैसे जनरेट होगा, ठीक है, प्रिंट नेम, नेम कुछ भी कैरेक्टर होता है, कभी ए है, कभी बी है, कभी सी है, वो अभी हम देखते हैं। और row equal to row plus one, clear, clear भैया। ये नेम कैसे निकलेगा भैया, ये नेम कैसे निकलेगा, मैंने कहा वन मतलब मुझे ए समझना है, टू मतलब मुझे बी समझना है। अगर मैं कैरेक्टर नेम ले लूं, हमने पिछली क्लास में भी देखा था, अगर मैं कैरेक्टर नेम ले लूं, ठीक है, और उसके अंदर ए को डाल दूं, ठीक है, कि नेम के अंदर है मेरा ए, ठीक, तो इसी को प्रिंट कर रहा था ए को। सेकंड में मुझे क्या करना है, रो में बी को प्रिंट करना है। अगर इसमें प्लस वन कर दूंगा तो बी प्रिंट हो जाएगा। ए प्लस वन कितना होता है, बी होता है ना। ए प्लस टू कितना होता है, सी होता है। तो मैं बोल सकता हूं A plus row minus one मुझे इसमें ऐड करना है, क्योंकि ये रो के हिसाब से चेंज हो रहा है, इसलिए वही मैंने ऐड कर दिया। फर्स्ट रो ए प्रिंट करना था तो वन माइनस वन जीरो होता है, तो ए खुद ही हो जाएगा। सेकंड रो में क्या प्रिंट करना था, बी। सेकंड रो में बी को प्रिंट करना था। टू माइनस वन कितना होता है, वन। ए प्लस वन करूंगा तो ए ही रहे, बी हो जाएगा, तो बी मेरा प्रिंट हो जाएगा। थर्ड रो में क्या प्रिंट करना था भैया, सी को, तो थ्री माइनस वन कितना होता है, टू। ए प्लस टू कितना हो जाता है भैया, सी, तो सी प्रिंट हो जाएगा, फिर डी प्रिंट हो जाएगा, फिर ई प्रिंट हो जाएगा। तो ये मैंने फॉर्मूला जनरेट कर दिया अपने लॉजिक के हिसाब से कि वन मतलब ए कैसे बनाऊंगा मैं, वन, वन मतलब ए, वन से ए को कैसे कन्वर्ट कर सकते हो आप, कुछ तो लॉजिक होगा वन को ए में कन्वर्ट करने का, टू को बी में कैसे कन्वर्ट करोगे, तो मुझे पता है यार अगर एक कैरेक्टर को ले लूंगा उससे मेरा काम बन जाएगा, ठीक है। उसके बाद मुझे ये वन टू थ्री फोर फाइव, तो जो रो है उसी को ऐड करना है। मैं देख रहा था कि वन ऐड करने, वन मतलब ए है, तो मतलब रो माइनस वन जब मैं इसके ऊपर ऐड कर रहा हूं। फिर मैं अगर टू ऐड करता हूं तो टू माइनस वन बी हो जाएगा, इस टाइप से। आई थिंक लॉजिक क्लियर होगा। हाँ भैया क्लियर है यहां तक लॉजिक। तो मैंने कहा इसका हम Code part लिख लेते हैं, Code part में आ जाते हैं। चलो Code part में कूदते हैं इसके, यहां तक तो लॉजिक क्लियर है। मैंने बोला रो को कहां से कहां तक जाना है, वन से less than equal to five, ये ठीक है, हाँ भैया ठीक है, ये तो चमक रहा है। ये मैंने लिख दिया प्रिंट नेम कितने टाइम्स, रो टाइम्स। तो पहले नेम को इनिशियलाइज कर लेते हैं, ठीक है, कैरेक्टर नेम जिसको मुझे प्रिंट कराना है, क्योंकि पूरी रो में वही आ रहा है, तो ए लिख दिया प्लस जो रो माइनस वन, ये मैंने इसके अंदर कर दिया ऑपरेशन। अब मुझे क्या करना है, इसको रो टाइम्स प्रिंट कराना है, तो इसको प्रिंट करा देते हैं कि फॉर कॉलम इक्वल टू कहां से कहां तक, वन से लेके column less than equal to row, और कॉलम भी एक एक करके इंक्रीज होता रहेगा। सी आउट जो आपका नेम है, स्पेस भी दे देते हैं, सी आउट एंडल। इस टाइप से मैंने पूरे Code को एक आसानी से लिख दिया, ठीक। अब आप बोलोगे भैया यार ये, ये मुझे कैसे पता चलेगा कि मुझे इसको यहां पे लिखना है या फिर इसके अंदर लिखना है, कैसे पता चलेगा, कैसे पता चलेगा? मैंने कहा इसको आप बाहर भी लिख सकते हो, अंदर भी लिख सकते हो, कोई डिफरेंस नहीं आएगा, कोई डिफरेंस नहीं आएगा। इसी वाली लाइन को आप फॉर लूप के अंदर भी लिख सकते हो आसानी से, कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। हाँ, एक बार बाहर लिख के देखना, एक बार अंदर लिख के देखना, देखता क्या रिजल्ट आ रहा है, सेम आ रहा है, अलग अलग आ रहा है, वो आपके लिए होमवर्क है, पर सेम ही आएगा, ठीक। तो जो मैंने सोचा वो मैंने कन्वर्ट कर दिया। कन्वर्जन के लिए आपको बस ये देखना पड़ेगा, अगर मुझे वन मतलब ए को प्रिंट कराना है तो पहले मैं नेम को ए लिख दूंगा, उसके बाद मैं आगे के रिलेशन बना सकता हूं कि नेम के अंदर ए है। अब मुझे इसमें वन को ए प्रिंट कराना है, टू में बी, तो मैं इसमें वन वगैरह ही ऐड कर सकता हूँ, ये तो वन ऐड कर सकता हूँ, ये टू ऐड कर सकता हूँ। जब मैं इसमें वन ऐड करूंगा तो ऑटोमेटिकली बी बन जाएगा। तो मैं चाहता हूँ रो वन के लिए या क्या रहा है जीरो ऐड हो इसमें, तो वही करा मैंने कि रो माइनस वन, इसलिए ये फॉर्मूला आप याद रख सकते हैं, ठीक है। लॉजिकली सिंपल है, कन्वर्जन कैसे करना है वो हमने सीख लिया। चलो Code part में कूदते हैं। अब हम जो नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसमें मुझे प्रिंट करना है A B B C C C D D D E E E, सबसे पहले इसको हटा देते हैं अपन लोग। अब यहां से सबसे पहले वही कि कितनी रो प्रिंट करनी है भैया, पांच, तो for row equal to one से कहां से कहां तक, row less than equal to कहां तक, फाइव तक, और row equal to row plus one तक मुझे जाना है। अब जब मैंने ये स्टेप ले लिया तो सबसे पहले मुझे एक कैरेक्टर नेम का जिसको मुझे प्रिंट कराना है उसको मैं लिख दूंगा, जिसमें मुझे ए लिखना है प्लस क्या ऐड होगा इसमें, रो माइनस वन, ये मैंने ऐड कर दिया ताकि ए उसके अंदर आ पाए, क्योंकि नेम को मुझे प्रिंट कराना है। और कितनी बार प्रिंट कराना है भाई, फर्स्ट रो तो एक बार, सेकंड रो तो दो बार, तो मैं वही करने वाला हूं कि for column equal to one से column less than equal to कहां तक, रो तक, column equal to column plus one, और सी आउट कर दूंगा किसको, अपने नेम को।
ये लीजिए, ये मैंने कर दिया इसमें एग्जीक्यूट और सी आउट एंडल जो मुझे रिक्वायर्ड रिजल्ट चाहिए था। रन करता हूं तो मेरे पास जो चाहिए था A B B C C C D D D E E E, तो इस तरीके से इजीली बहुत प्यार से मैंने ये कर दिया। अब तुम ये भी कर सकते हो कि अगर मैं इसको कॉपी करके अंदर लिख दूं तो तब क्या आंसर आएगा, यहाँ पे, यहाँ पे लिख दूंगा क्या आंसर आएगा, क्यों आएगा, उसके रीजन ढूंढो, ठीक है। रन करोगे तो आंसर वही आएगा, बाहर लिखोगे वही आएगा, पर कुछ कुछ केस में अलग भी आ सकता है, वो आपको पता होना चाहिए। डिबग करो कोड को, ज्यादा समझ आएगा। जितना ज्यादा आप डिबगिंग करोगे, एक एक लाइन को पढ़ के लिखोगे, उतना ज्यादा आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होते जाएंगे। सिंपल सा फंडा है। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन अपना देखते हैं। अब मैं बोल रहा हूं आपको ये प्रिंट करना है। अब तो आप में से बहुत बच्चे गेस कर लेंगे आंसर। इस बार डायरेक्ट कोड ही लिखूं, ठीक है, ये प्रिंट करना है। भैया ये तो पेन है, ये इसको कैसे प्रिंट करेंगे? मैंने कहा भैया सिंपल है, सिंपल है। अगर मैं आपको बोलूं फर्स्ट रो में कितने प्रिंट हो रहे हैं भैया? पांच, सेकंड रो में चार, थर्ड रो में तीन, फोर्थ रो में दो और फिफ्थ रो में एक, ठीक है। तो कुछ रिलेशन बन रहा है उनका, रिलेशन बन रहा है, ठीक। अब देखते हैं इसको सॉल्व कैसे करें। देखो पहला स्टेप तो ये होगा कि रो इक्वल टू वन, रो एक से लेके पांच तक। थर्ड स्टेप, अब मान लो अगर यही क्वेश्चन अगर मुझे चार के लिए दिया होता तो पहली रो में मैंने चार प्रिंट किए, चार स्टार, फिर अगली रो में तीन, अगली रो में दो, अगली रो में एक, ऐसे करके। अगर सिर्फ चार के लिए दिया रहता। अगर दस के लिए दिया रहता पहले दस, फिर नौ, फिर आठ, फिर सात, फिर छह, पांच, चार, तीन, दो, एक, है ना। अभी तो उसने मुझे पांच के एग्जाम्पल के लिए दे रखा है कि पांच के लिए ऐसे प्रिंट होगा जब मेरा इनपुट पांच होगा तो पांच स्टार पहले, फिर चार, फिर तीन, फिर दो, फिर एक। चार के लिए मैंने देख लिया। दस के लिए क्या होगा, पहले दस स्टार प्रिंट होंगे, फिर नौ, फिर आठ, फिर सात। तो ये लॉजिक तो मेरा क्लियर हो गया, ठीक। अब यहां पे क्या प्रिंट होगा वो मुझे देखना है। मुझे पता है प्रिंट तो स्टार ही होना है, प्रिंट तो स्टार ही होना है, कितने टाइम होना है वो मुझे देखना है। कितने टाइम प्रिंट होगा, है कितनी बार होगा बताइए। स्टार कितनी बार प्रिंट कराऊं मैं भैया? पहली बार में पांच बार प्रिंट हो रहा है, अगली में चार, अगली में तीन, अगली में दो, अगली में एक। तो मतलब फर्स्ट रो में अगर मैं इसको रो बोलूं, इसको प्रिंट बोलूं, ठीक है, कि मतलब कितनी बार प्रिंट हो रहा है। प्रिंट तो स्टार ही होना, पर कितनी बार हो रहा है। पहली में पांच बार प्रिंट हो रहा है, सेकंड में चार बार प्रिंट हो रहा है, थर्ड में तीन बार, फोर्थ में और फिफ्थ में, इसमें दो, इसमें एक। मैं देख पा रहा हूं जैसी रो एक एक करके बढ़ रहा है, ठीक है, तो ये एक एक करके घट रहा है। बन रहा रिलेशन, पैटर्न बन रहा दोनों में कुछ, कि ये एक एक करके बढ़ा तो ये एक एक करके घटा, ठीक है। मुझे इसको जनरेट करना है, इसको जनरेट करना है, इस नंबर को किसकी हेल्प से, इसकी हेल्प से। कैसे जनरेट होगा मैं अगर आपको पूछूं तो मैं क्या इसको बोल सकता हूं कि फाइव फाइव रहा होगा, ठीक है, जो रो माइनस रो, plus one, sorry minus one. क्या मैं इसको ये बोल सकता हूं इस फॉर्मूले को? अगर मुझे फाइव को जनरेट करना है, फिर मुझे फोर के लिए भी चेक करना है, क्या इस पे वो एप्लीकेबल है? फाइव माइनस यहां पे क्या है टू, टू माइनस वन कितना होता है वन, तो पांच में से एक गया चार, तीन के लिए तीन निकालूंगा, कैसे आंसर निकालूंगा? तो पांच माइनस कितना करना पड़ेगा दो, तो कितना आ जाएगा तीन आ जाएगा। तो आपको इसके बीच का रिलेशन ढूंढना आना चाहिए कि वन को मैं वन से मैं फाइव कैसे जनरेट करूं, टू से मैं फोर कैसे जनरेट करूं, थ्री से मैं थ्री कैसे जनरेट करूं, फोर से मैं टू कैसे जनरेट करूं। तो जनरेशन कैसे हो रहा है वो देखो। तो आपको क्या करना है कि पहले मैं इस फाइव को पकड़ के इसको जनरेट कर लूं कि वन से मैं फाइव को कैसे जनरेट कर पा रहा हूं। पहले तो मेरा वही काम होना चाहिए। अगर मैं इस वन से इस फाइव को जनरेट कैसे करूंगा एक लॉजिक के हिसाब से कि अगर मुझे प्रिंट को निकालना है तो मैं इस फाइव को जनरेट कैसे कर पाऊंगा। तो मैंने देखा यार यहाँ पे मैं फाइव लिख देता हूं, फिर माइनस का साइन आ गया, ठीक है। मुझे पता है एक मतलब क्या हो रहा है, एक मतलब क्या है वन है, ठीक है। तो वन माइनस वन कितना हो जाएगा जीरो, तो मेरे पास फाइव आ जाएगा। फिर सेकंड रो में आया मैं, यहां पे टू से क्या जनरेट करना था भैया फोर, तो five minus two minus one कितना होता है वन, पांच में से एक गया चार। तो मैंने इसके हिसाब से ये निकाल दिया। आप अपने हिसाब से भी कोई लॉजिक क्रिएट कर सकते हो। मुझे इस, इसको, इसको निकालना था कि कितनी बार मुझे प्रिंट कराना है, इसको निकालना था। तो मैंने पैटर्न दिखा कि एक एक करके अगर इंक्रीज हो रहे हैं तो ये एक एक करके डिक्रीज हो रहा है, तो इनके बीच में एक तो पहले पैटर्न बन रहा है, एक पैटर्न तो बन रहा है। वन से फाइव कैसे प्रिंट करूंगा, जहां पे रो आना ही आना चाहिए, ठीक है। तो ऐसा एक, एक तो आप ये भी सोच सकते हो कि अगर मैं रो को मल्टीप्लाई बाय फाइव कर दूं तो मेरे पास फाइव आ जाएगा। क्या ये सेकंड वाले के लिए भी ट्रू है? मैं आपसे पूछूंगा टू इंटू फाइव टेन, क्या यहाँ पे टेन आ रहा है? नहीं आ रहा, तो ये वाला लॉजिक नहीं चलेगा, मुझे कुछ और सोचना पड़ेगा, मुझे कुछ और सोचना पड़ेगा। अगला मैंने ये सोच सकता हूं, ये वाला इस टाइप से, मतलब आपको सोचना पड़ेगा कि कैसे मैं इनके बीच के ना लिंक बना सकता हूं कि ये मेरे को दिया है अब मुझे ये निकालना है, ठीक है, ठीक है, आ रहा है समझ, चमक रहा है मस्त, हाँ भैया चमक रहा है। तो मुझे इतने टाइम उसको प्रिंट करना था, तो print star five minus row minus one time times, और फोर्थ में रो को एक से इंक्रीज कर दो, five minus row minus one times, उतनी बार मुझे उसको प्रिंट करना है। तो आपको इनके बीच का एक रिलेशन निकालना आना चाहिए, कितने किसी भी तरीके से निकाल सकते हो, ठीक है। मतलब आपको यहां पे वो करना पड़ेगा, क्या बोलते हो उसे, हिट एंड ट्रायल थोड़ा, ठीक। यहां क्लियर भैया, कोड में कन्वर्ट कर दो, कोड में कर दो, कर दो कन्वर्ट। इसको कैसे लिखूंगा कि फॉर रो इक्वल टू वन से row less than equal to five, row equal to row plus one, अगला print star five minus row minus one time, इतनी बार मुझे किसी को नंबर को प्रिंट कराना है, इतनी बार, इतने टाइम्स। तो यहां पे लिख देता हूं कि for column equal to one से column less than equal to, इतनी टाइम प्रिंट कराना था ना मुझे, हाँ तो क्या दिया था फाइव माइनस, ऐसे लिख देता हूं रो माइनस वन टाइम्स और column equal to column plus one, जगह कम बच गई वहां पे। सी आउट क्या प्रिंट कराना वहां पे, स्टार, सी आउट एंडल, ऐसे करके। तो आपको एक रिलेशनशिप जो उनके बीच में वो निकालना चाहिए कि वन से मैं फाइव कैसे जनरेट कर सकता हूं, टू से मैं एक, फोर को कैसे जनरेट, थ्री से थ्री। तो आपको एक रिलेशन निकालना आना चाहिए, जैसे हम एप्टीट्यूड में करते हैं। अगर आपको ऐसी कुछ किसी के लिए भी पूछ देता तो आपको पता होना चाहिए कि मैं कैसे उसको प्राप्त कर सकता हूं। ठीक, यहां से भी देख सकता था कि अगर मेरे पास पहले पांच था, फिर वो चार बन रहा है, फिर वो तीन बन रहा है, फिर वो दो बन रहा है, फिर वो एक बन रहा है, तो ये पांच से वो चार कैसे बना होगा, क्योंकि मैंने इसको इसको एक से डिक्रीज किया, फिर इससे एक डिक्रीज किया। तो आपको उसके हिसाब से एक लॉजिक क्रिएशन आना चाहिए, ठीक है, कि ये रो पे भी डिपेंड कर रहा है, ये जैसे मैं सेकंड रो पे जा रहा हूं तो एक कम हो जा रहा है, एक कम हो जा रहा था, एक कम, तो वही मैं लॉजिक यूज कर रहा था, बाकी कुछ नहीं। अब जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है उसमें मुझे स्टार Pattern Print कराना है। फर्स्ट रो में पांच, अगले में चार, अगले में तीन, अगले में दो, अगले में एक, इस टाइप से, ठीक है। तो मैंने कहा चलो उसको देखते हैं। तो मैंने कहा यार उसको भी हम कर लेंगे, ठीक है, कि रो कहां से कहां तक जा रही है, रो इक्वल टू वन से row less than equal to five, row equal to row plus one. ये मैंने देख लिया कि भैया इसको मुझे करना है एग्जीक्यूट, ठीक। अब कॉलम कहां से कहां तक जाएगा वो मुझे गेस करना है। तो मुझे पता है यार कॉलम जाएगा, कॉलम इक्वल टू वन से स्टार्ट होगा, कहां तक जाएगा, column less than equal to, जो हमने पिछली क्लास में भी देखा था, क्या five minus row plus one, ऐसे करके भी लिख सकता हूं, या फिर आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो five minus row minus one, bracket खोलोगे तो वही आ जाएगा, ठीक। और फिर column equal to column plus one, कैसे भी लिख सकते हो आप उसको, ठीक है, दोनों में सेम आंसर आएगा। ये मैंने यहां पे एग्जीक्यूट कर दिया। अब सी आउट क्या करना है मुझे, स्टार, तो स्टार को ऐसे लिखते हैं हम, यहीं पे स्पेस देते हैं, अलग लिखने की जरूरत नहीं है। और सी आउट एंड एल, अब इसको हटा देते हैं अपन लोग प्यार से, इसको रन कर लेते हैं। तो जो रिक्वायर्ड रिजल्ट मुझे चाहिए था वो मुझे मिल गया। तो ऐसे इसके अराउंड आप खेल, खेल सकते हो। अब अगर मैं इस ब्रैकेट को हटा दूं तो ये फाइव माइनस टू हो जाएगा, ये प्लस वन हो जाएगा। इसको हटा दूं तो तब भी आपका सेम आंसर आएगा।
सेम आंसर आएगा। तो मैंने इसको यहां से यहां तक क्यों चलाया, क्योंकि मुझे वन की मैपिंग किसके साथ करनी थी, जब फर्स्ट रो हो तो पांच नंबर प्रिंट होनी चाहिए, सेकंड रो हो तो चार नंबर होने चाहिए, थर्ड रो हो तो मेरे पास तीन होने चाहिए, फोर्थ रो हो तो दो होने चाहिए। इस टाइप से मुझे प्रिंट कराने थे कि फर्स्ट रो में पांच नंबर प्रिंट हो, तो पांच आप कैसे प्रिंट कराओगे, तो आपको डायरेक्टली इस वन को फाइव के इक्विवेलेंट बनाना है। तो वो कैसे बना पाओगे आप, खुद सोचो एक बार, फाइव के इक्विवेलेंट। तो वो उसके लिए मुझे यही करना पड़ेगा कि पहले मैं फाइव ले लेता हूं, ठीक है, एक नंबर फाइव, उससे ये रो माइनस कर देता हूं, तो कितना हो गया, five minus four one, four हो गया। उसके बाद मैंने उसमें वन ऐड कर दूंगा तो मेरे पास फाइव ही आ जाएगा। तो ये सिंपल सा लॉजिक हमने लगाया और हमको अपना डिजायर रिजल्ट मिल गया। क्या भैया इसका कोई अल्टरनेटिव अप्रोच भी है? मैंने कहा सेम पैटर्न को सॉल्व करने का हमारे पास बहुत सारी अप्रोचेस होती हैं, हम कोई भी अप्रोच लगा सकते हैं। अब एक अप्रोच मेरी ये हो सकती है कि रो इक्वल टू फाइव लिख दूं, ठीक है, मुझे पता पांच रो हैं, greater than equal to one, और रो को एक एक करके डिक्रीज करते रहूं, मुझे पता वो रो पे डिपेंड कर रहा है, ठीक। अब मुझे पता है कॉलम इक्वल टू वन से, अब मैं इस वाली लाइन को पहले हटा देता हूं ऐसे करके, कॉलम, अब देखो पांच रो है ना मेरे पास, पांच रो है, ठीक है। फर्स्ट रो में क्या आ रहा है, पांच एलिमेंट, तो देखो मैंने रो को कैसे करा, फिर पहले उसमें मैंने फाइव असाइन कर दिया, फिर अगले में फोर, फिर अगले में थ्री, अगले में टू, अगले में वन, ठीक है। तो मुझे स्टार पैटर्न प्रिंट कराना था, ऐसे कराना था, पहली रो में पांच, इसलिए मैंने उल्टे से स्टार्ट किया। अगले में क्या कराना था, चार, ऐसी प्रिंट कराना था, अगले में तीन, तो पहले मैंने फाइव को ही ले लिया। तो अब मुझे पता है कि कॉलम जब तक मेरा क्या हो, less than equal to row हो, column equal to column plus one, ऐसे करके, और अगर मैं इसको रन करूंगा तो मेरा आंसर बिल्कुल सही आएगा। ओके सॉरी, इसको पढ़ नहीं पाया, इसने एरर दे दिया। अब मेरे पास आंसर आ गया, सेम जो लॉजिक मैंने यूज किया था, बस मैंने रो को उल्टा चला दिया, क्योंकि मुझे पता है यार पहले उसमें मुझे पांच एलिमेंट चाहिए, अगले में चार, अगले में तीन, अगले में दो, अगले में एक। तो मैंने कहा यार रो को ही उल्टा चला देता हूं, रो को ही पांच ले लेता हूं, उसको एक एक करके डिक्रीज कर लेता हूं ताकि मुझे यहाँ पे सीधा वैल्यू मिल जाए। तो इस तरीके से बहुत सारे लॉजिक आप खुद से भी क्रिएट कर सकते हैं किसी भी क्वेश्चन का, ठीक। आई थिंक ये भी आपको चमक गया होगा बढ़िया से। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा हमारा, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक, one two three four, one two three, one two और वन, प्रीवियस जैसा ही है। फर्स्ट रो में आया, क्या प्रिंट कराना है भैया, वन से फाइव, कितने टाइम, पांच टाइम। सेकंड रो में आया, क्या प्रिंट कराना है भैया, वन टू थ्री फोर, कितने टाइम, चार टाइम टोटल। थर्ड रो में आया, क्या प्रिंट कराना है, वन टू थ्री, कितने टाइम, तीन टाइम। फोर्थ रो में आया, क्या प्रिंट कराना है, वन टू, कितने time, two times. Fifth row में आया, क्या प्रिंट कराना है, वन, कितने टाइम्स, एक ही टाइम। ये मेरा जो रिजल्ट है उसको मुझे ऑब्टेन करना है। फिर से वही रिलेशनशिप ढूंढो, ठीक है। अब मुझे ये तो पता है कि वन से लेके फाइव तक प्रिंट होगा, सेकंड में वन से लेके फोर तक, थर्ड में वन से लेके थ्री तक, फोर्थ में वन से लेके टू तक, फिफ्थ में वन से लेके वन तक। इसमें बस मुझे इस चीज का ध्यान रखना है कि पहला नंबर तो वन ही होगा जो मेरा स्टार्ट होगा, है ना। एंड वाला हमेशा बदलता जा रहा है, रिलेशनशिप पे देख सकता हूं कि वन से स्टार्ट हो रहा है, कहां तक जा रहा है, पांच, पांच बार प्रिंट कराना ना उसे, पांच बार, तो वन से फाइव तक वो प्रिंट कर दे रहा है। थर्ड में अगर उसे चार नंबर प्रिंट करने हैं तो उसे वन से लेके फोर तक प्रिंट कर देना है। अगर मैं इससे सिंपल ये भी निकाल दूं कि मुझे किस रो में कितने प्रिंट करने हैं, तब भी मुझे आंसर मिल जाएगा। अगर मैं बोलूंगा कि मुझे थर्ड रो में तीन प्रिंट करने हैं तो मुझे पता है कि मुझे वन टू थ्री ही प्रिंट करने हैं। सेकंड रो में मुझे चार नंबर प्रिंट करने हैं तो मैं, मुझे पता है कि मुझे one two three four print करना है। तो बस मुझे रिलेशन ढूंढना है किसमें, रो और कितने नंबर प्रिंट करने हैं, वो मुझे मिल गए तो मुझे मेरा आंसर मिल गया। अब वो मैं प्रीवियस क्वेश्चन में देख चुका हूं कि फर्स्ट रो में कितने नंबर प्रिंट कराने हैं, फर्स्ट रो में ये रो कितने प्रिंट कराने भैया पांच, सेकंड रो में कितने प्रिंट कराने भैया चार, थर्ड रो में तीन, फोर्थ रो में दो, फिफ्थ रो में एक। अगर मेरे को ये आंसर मिल गया कि मुझे पांच नंबर प्रिंट कराने तो मुझे पता है वन से फाइव, मुझे अगर ये मिल गया कि चार नंबर प्रिंट कराने तो वन से फोर में इजीली प्रिंट करा दूंगा। बस मुझे इसका, इसका रिलेशन निकालना कैसे निकलेगा, हमने प्रीवियस क्वेश्चन में देखा, देखा था। इसको हम कैसे निकालते थे, five minus row minus one, इतने नंबर मुझे प्रिंट कराने हैं, है ना। पहले मैं तो फुल प्रिंट कराना, फुल फुल, तो फाइव था मेरे पास, फाइव था, सब प्रिंट कराना है फर्स्ट रो में, तो वन माइनस वन जीरो ही हो जाता था, इसलिए मैंने वो लिख दिया। सेकंड रो में एक कम, एक कम, ऊपर वाले से एक कम प्रिंट कराना था, ठीक है, इसलिए हम ये फॉर्मूला लिख रहे हैं, इसलिए हमने ये फॉर्मूला जनरेट किया है कि five minus row minus one, two minus one कितना होता है वन, तो फाइव माइनस वन फोर हो जाएगा यहां पे। तो इस तरीके से हम इस प्रिंट वाले को जनरेट करने के कितनी टाइम्स मुझे उसको प्रिंट कराना है, तो वो सिंपल इस फॉर्मूले से मेरा निकल गया है। सिंपली अगर मैं आपको इस लॉजिक के हिसाब से बात करता हूं, आप अपने हिसाब से भी लॉजिक बिल्ड कर सकते हैं। इस फॉर्मूला जनरेट करना आपको आना चाहिए, ठीक है। फॉर्मूला ऐसे ही निकलेगा प्लस माइनस करके, और कोई रॉकेट साइंस नहीं है। अब यहां पे आ जाते हैं, रो इक्वल टू वन है, हाँ, कब तक चलेगी भैया, जब तक row less than equal to five रहे। थर्ड स्टेप है ना, less than equal to five रहे। थर्ड स्टेप में मैं क्या करूंगा, जब क्या प्रिंट कराना है, क्या प्रिंट कराना है भैया, वन से लेके फाइव तक, वन से लेके फोर तक, वन से लेके थ्री तक, तो कह सकता हूं प्रिंट वन से लेके कहां तक, ये इस, इस तक, ठीक। अब फोर्थ में रो को एक से इंक्रीज कर दो, बस।
यही तो करना था भाई, ये वन से ये यहां तक, मैं ये ये क्या है कि कितने टाइम मुझे प्रिंट करना है, यही तो यही तो बता रहा। ये कह रहा है कि अगर मुझे चार टाइम प्रिंट करना है तो वन से लेके फोर तक प्रिंट कर दो, ठीक। अगर इसकी वैल्यू थ्री आती है, थ्री टाइम्स प्रिंट करना तो वन से लेके थ्री तक प्रिंट कर दो। सेम लॉजिक जो हमने सोचा उसको हमने Code part में कन्वर्ट कर दिया, बाकी कुछ भी रॉकेट साइंस यूज नहीं करी। चलो आगे बढ़ते हैं, इसका Code part में कूदते हैं, इसको हटा देता हूं, इस पे आ जाते हैं कि फॉर, यहां पे लिखता हूं फॉर रो इक्वल टू वन से row less than equal to five, row equal to row plus one. Print कहां से कहां तक करना है, वन से लेके यहां तक, वही लिख रहा हूं। For column equal to one से column less than equal to five minus row minus one, five minus row minus one, column equal to column plus one. लिख सकता हूं, लिख सकते हो। सी आउट जो कॉलम है उसी को प्रिंट करना था, और सी आउट एंडल। इसके बाद I think इसका लॉजिक क्लियर होगा सबको कैसे ये प्रिंट हो रहा है। रो इक्वल टू वन लिखा, पेन चेंज करते हैं, रो इक्वल टू वन लिखा, one less than equal to five, हाँ कॉलम में वन डालो, वन डाला, जब तक column less than equal to five minus row minus one, मतलब कॉलम जब तक किससे कम हो, पांच से कम हो, तब तक प्रिंट करते जाओ, किसको, कॉलम को। तो पहले वन प्रिंट हुआ, ठीक है, फिर कॉलम की वैल्यू बढ़ी, फिर टू, फिर थ्री, फिर फोर, फिर फाइव। जैसे फाइव तक प्रिंट हो गया तो ये सिक्स बन गया कॉलम। क्या six less than equal to five होता नहीं होता, उसने कहा एंडल कर दो, नेक्स्ट लाइन पे आ जाओ। नेक्स्ट लाइन पे आया, फिर से मैं ऊपर गया, रो की वैल्यू एक से इंक्रीज करो, कर दी। फिर मैं यहाँ पे आया, कॉलम के अंदर वन डालो, क्या column less than equal to ये है क्या, तो इसकी वैल्यू क्या निकलेगी यहाँ पे, फोर निकलेगी, ठीक है। क्या one less than equal to four है, उसने कहा है, तो कॉलम को प्रिंट करो वन, फिर क्या प्रिंट होगा, फिर टू, फिर थ्री, फिर फोर, ऐसे करके ये सारे नंबर प्रिंट आपके हो जाएंगे, ऐसे करके। तो मैंने जो लॉजिक सोचा उसको मैंने किसमें कन्वर्ट कर दिया, Code part में, बस इतना ही है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं जिसमें मुझे प्रिंट करना है one two three four five, one two three four, इस टाइप से। तो भैया पहले इसको हटा देते हैं, फिर सेम काम, फॉर रो इक्वल टू वन से row less than equal to five और row equal to row plus one, ये मैंने लिख दिया। हाँ भैया, फिर कॉलम इक्वल टू, कॉलम कहां से स्टार्ट होगा, वन से फाइव प्रिंट कराना है तो वन तो फिक्स है, कहां तक प्रिंट कराना है, column less than equal to जो हमने फॉर्मूला निकाला था फाइव माइनस रो प्लस वन, ठीक, या फिर आप इसको ब्रैकेट में लिख के रो माइनस वन भी लिख सकते हो, कुछ भी लिख सकते हो, ठीक है। और row equal column equal to column plus one.
ये मैंने यहां पे लिख दिया इस टाइप से। और सी आउट क्या कर दूंगा, कॉलम को, जो मुझे रिक्वायर्ड रिजल्ट है वो मैं इजीली ऑब्टेन कर ले रहा हूं। अब इसको अगर रन करते हैं तो भैया जो रिक्वायर्ड रिजल्ट है वो मुझे मिल गया one two three four five, one two three four, one two three, one two और वन। ये तो हमारा फर्स्ट मेथड हो गया। अब सेकंड मेथड हम खुद से भी सोच सकते हैं। मुझे पता फर्स्ट रो में मुझे पांच एलिमेंट प्रिंट करने, सेकंड में चार, अगले में तीन, अगले में दो, अगले में एक। क्या हो अगर मैं रो इक्वल टू फाइव ले लूं, फिर इसको फोर कर दूं, फिर इसको थ्री कर दूं, फिर इसको टू कर दूं, फिर इसको वन कर दूं, जैसे हमने पिछले क्वेश्चन में किया था रिवर्स ऑर्डर में, ठीक है। तो मुझे एग्जैक्ट पता चल जाएगा कि मुझे कितने एलिमेंट प्रिंट करने हैं, ठीक। तो मैं यहाँ पे वही करना, करने वाला हूं, क्योंकि पांच बार चलाना तो मैं उल्टे में भी चला सकता हूं। तो जब तक row greater than equal to five हो, row equal to row minus one, यहां तक सबको क्लियर है? हाँ भैया। अब मुझे पता है ये जो एलिमेंट है प्रिंट क्या करना है, मुझे पांच एलिमेंट करने हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। जितना रो वहां पे लिखा हुआ है उतने एलिमेंट मुझे प्रिंट करने हैं। तो इसको मैं सीधा ऐसे ही लिख सकता हूं, इसको हटा देता हूं, less than equal to row, column equal to column plus one, ऐसे करके लिख सकता हूं, नहीं लिख सकता? मुझे पता है मैं रो को उल्टे से स्टार्ट कर रहा हूं, five four three two one. तो रो फाइव मतलब क्या है कि पांच एलिमेंट प्रिंट करो, फोर मतलब क्या है कि चार एलिमेंट प्रिंट करो, मतलब वन से फोर। तो मैं वही यहां पे कर रहा हूं, ये मेरा वो एग्जीक्यूट करवा देगा, ठीक है, कि कॉलम वन से जब तक less than equal to row हो और column equal to column plus one हो। तो अगर इसको रन करता हूं तो मेरे पास सेम आउटपुट नहीं आ रहा है। ओके, ये, ये लाइन गलत हो गई थी हमारी, greater than equal to one. Okay चलो अब अपना सही चलेगा, one two three four five, one two three four, one two three, one two one. देखो आपके कोड में ऐसे एरर बहुत आएंगे, ये क्या आपने यहाँ पे फाइव लिख दिया, आपको पता ही नहीं चला। तो उस टाइम पे कोड को डिबग करो, एक एक लाइन करके देखो कि पहले मैंने फाइव लिया, उसके बाद ये कैसे चला, उसके बाद हर कंडीशन को चेक करो ताकि आप ढूंढ पाओ कि आपके कोड में एरर कहां पे है। इसलिए डिबगिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें आपकी लर्निंग को टेन एक्स कर देगी सीधा। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन में कूदते हैं, फाइव। देखो इतनी क्वेश्चन मैं आपको इसलिए प्रैक्टिस करा रहा हूं, आपके लॉजिक अच्छे से बिल्ड हो, आप इनके अराउंड खेलते रहो। ये मुझे प्रिंट करवाना है उल्टे में, ठीक। पहली रो में क्या प्रिंट कराना है, पहली रो में क्या भैया फाइव, सेकंड रो में क्या प्रिंट कराना है भैया फाइव से फोर, थर्ड रो में क्या प्रिंट कराना है भैया five four three, fourth row में क्या प्रिंट कराना है भैया five four three two, fifth row में क्या प्रिंट कराना है भैया five four three two one. यही बोला था प्रिंट करने के लिए, बाकी और कुछ, और कुछ तो नहीं बोला आपको, कुछ तो नहीं बोला। क्या आप इस क्वेश्चन को सोच के कर सकते हो इंप्लीमेंट? मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं। मैं कह रहा हूं पहली रो में, फर्स्ट रो में आया, फर्स्ट रो तो ऐसी होगा रो इक्वल टू वन, किस रो तक मुझे जाना है भैया row less than equal to five.
यही करना है। हाँ, थर्ड रो में मुझे प्रिंट करना है फाइव से लेकर कहां तक भैया, फाइव तक, एक ही नंबर प्रिंट करना है, ठीक। अगली में प्रिंट फाइव फोर, दो नंबर प्रिंट करने हैं, ठीक है। थर्ड रो में भैया तीन नंबर प्रिंट करने हैं, फाइव फोर थ्री, पहला नंबर फाइव होगा और लास्ट नंबर थ्री होगा। पता कैसे चल रहा है? फोर्थ रो में क्या प्रिंट करना है भैया, five four three two. Fifth row में भैया five four three two one. कैसे पता चल रहा है आपको कि कहां से कहां तक प्रिंट करना है? यहां पे लिखता हूं, फर्स्ट रो में क्या प्रिंट करना है, एक ही नंबर प्रिंट करना है, रो लिख देता हूं। अब प्रिंट कितने करना है, प्रिंट तो एक ही करना है। सेकंड रो में दो ही प्रिंट करने, थर्ड रो में तीन नंबर प्रिंट करने, फोर्थ रो में चार नंबर प्रिंट करने, फिफ्थ रो में पांच नंबर प्रिंट करने। ये तो सबको क्लियर है। अब प्रिंट क्या करना है, कहां से कहां तक करना है, वो कैसे लिखेंगे? ये तो प्रिंट कितने नंबर ऑफ टाइम करना था, एक्चुअल में प्रिंट क्या करना है, एक्चुअल प्रिंट है ना। जैसे यहाँ पे फाइव प्रिंट करना था, यहाँ पे फाइव और फोर, यहाँ पे फाइव फोर थ्री। तो मुझे पता है कि पहला नंबर फाइव होगा, अब वो कहां से कहां तक जाएगा, कहां से कहां तक जाएगा बताइए भैया। वो एक ही बार प्रिंट होना चाहिए, एक ही बार, एक ही बार प्रिंट होना चाहिए। सेकंड रो में क्या होगा, फाइव से लेकर कहां तक प्रिंट होनी चाहिए भैया, दो बार प्रिंट होनी चाहिए। तो दो बार भी कितने नंबर आएंगे, फाइव और फोर ही आएंगे। तो फाइव से लेकर फोर तक, तो फोर को जनरेट कैसे करूंगा? थर्ड रो में तीन नंबर प्रिंट होने चाहिए, फाइव फोर और थ्री, थ्री को कैसे जनरेट करूंगा? पहला नंबर तो मुझे पता है फाइव ही होना वाला सब में, लास्ट वाला नंबर कैसे निकालूंगा? तो मैंने कहा सिंपल है, सिंपल है। अगर मैं इस रो को पकड़ूं, ओ सॉरी, फाइव से लेके five minus row minus one, जो पिछले वाले में हमने लिया था, यहां से यहां तक मुझे प्रिंट करना है, क्योंकि एक ही नंबर प्रिंट कराना था, पहली रो में एक ही नंबर प्रिंट कराना है, तो फाइव से लेके फाइव तक ही मैं प्रिंट करना चाहता हूं। तो फाइव से लेके फाइव तक ही कैसे निकलेगा आपका, रो माइनस वन कर दूंगा तो कितना हो जाएगा, वन माइनस वन जीरो हो जाएगा। तो फाइव से लेके फाइव तक ही आपको प्रिंट करना है। सेकंड में आपको कितने नंबर प्रिंट करने हैं भैया, दो, तो कैसे निकलेगा, फाइव से लेके फोर तक के नंबर प्रिंट करने हैं, तो फाइव माइनस ये करूंगा तो कितना निकलेगा, फोर। ये फॉर्मूला जो हमने जनरेट किया, ये नंबर, ये फॉर्मूला जो हमने जनरेट किया, जो प्रीवियस वाले में हमने देखा कि कैसे हम उसको निकाल सकते हैं, कि वन मतलब मैं कैसे समझूं कि एक ही नंबर प्रिंट करना है, टू मतलब टू, ये तो डायरेक्ट लॉजिक है, पर ये लास्ट वाला नंबर हम कैसे जनरेट करेंगे, वो मेन टास्क था, वही था ना मेन टास्क, वही था, बस वो हमने वही कर दिया वहां पे, वही सेम फॉर्मूला यहाँ पे यूज कर लिया। तो मुझे पता चल गया कि प्रिंट करना है मुझे कहां से कहां तक, फाइव से लेके five minus row minus one, यहां से यहां तक प्रिंट करना है। अब अगले में रो को एक से इंक्रीज कर दो, ये हो गया आपका फॉर्मूला, ये कर लिया आपने पूरा जनरेट। आपने सिर्फ एक लॉजिक सोचा कि भाई पहले में क्या प्रिंट करना है फाइव, अगले में फाइव फोर, अगले में फाइव फोर थ्री। तो आपको ये तो क्लियर हो गया कि तीन कॉलम है तो तीन नंबर, ठीक है, अगले में चौथी रो है तो चार, अगले में पांच प्रिंट करने फिफ्थ रो में। तो जनरेट कैसे हो रहे हैं आपके, जनरेट कैसे हैं? पहला नंबर मुझे पता है, लास्ट नंबर में कैसे जनरेट कर सकता हूं वो मुझे देखना पड़ेगा, है ना। पहला तो मुझे पता है सिंपल सा, लास्ट वाला कैसे जनरेट करूंगा वो मुझे देखना था बस, और वो मैंने इस फॉर्मूले से जनरेट कर लिया कि मुझे फाइव से लेके यहां तक के नंबर को प्रिंट करवाना है। आप इसको हजार तरीकों से कर सकते हो, बहुत सारे तरीके हैं, ये वन ऑफ द लॉजिक है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन में कूदते हैं, उसमें आप देखते हैं कि मुझे पहली रो में फाइव, फिर फाइव फोर, फिर फाइव फोर थ्री, इस टाइप से नंबर्स को प्रिंट कराना है सिंपल सा, ठीक है। अब उसको हम कैसे हासिल कर पाएंगे वो हम देखते हैं। तो मुझे पता है कि रो इक्वल टू वन से row less than equal to five, row equal to row plus one, ये मैंने लिख दिया यहां पे बिल्कुल प्यार से। अब कॉलम कहां से कहां प्रिंट करना चाहिए, कॉलम प्रिंट करना चाहिए कॉलम इक्वल टू कहां से स्टार्ट होना चाहिए, फाइव से कहां तक जाना चाहिए, column greater than equal to five minus row plus one मैं लिख सकता हूं। अब ब्रैकेट में लिखोगे तो उल्टा हो जाएगा, ठीक है। और कॉलम इक्वल टू कॉलम को एक एक करके डिक्रीज करते रहो बस, और सी आउट कॉलम कर दो। तो जो भी कोड मैं आपको करा रहा हूं इसको आप सेकंड लॉजिक से भी सोचने की कोशिश करोगे तो आपकी थिंकिंग पावर बढ़ेगी। ऐसा नहीं कह रहा हूं कि आप हमेशा सोच लोगे या कर लोगे, ठीक। एग्जीक्यूट किया तो मुझे जो रिक्वायर्ड रिजल्ट था वो मैंने इजीली ऑब्टेन कर लिया सिंपली। मुझे पता है फर्स्ट वाले में फाइव आएगा, सेकंड वाले में फाइव फोर आएगा, अगले वाले में फाइव फोर थ्री आएगा, तो मैंने काउंट कर लिए कि पहले वाले में एक एलिमेंट होगा, अगले वाले में दो होंगे, अगले वाले में तीन होंगे। पर पता कैसे चलेगा, पता कैसे चलेगा? मुझे पता पहला एलिमेंट फिक्स है फाइव, तो कॉलम इक्वल टू फाइव। कितने एलिमेंट प्रिंट करने हैं या फिर लास्ट एलिमेंट मैं कैसे उठा सकता हूं वो मुझे यहां से निकल सकता है, यहां से, ठीक है। अगर मुझे लास्ट एलिमेंट का पता करना हो उस रो में लास्ट एलिमेंट का पता करना हो तो आप डिफरेंट लॉजिक हर चीज में लगा सकते हैं। अब इसी को मैं नहीं कहूंगा कि आप इसी लॉजिक से इसको क्रिएट या सॉल्व करने की कोशिश करो, आप अपना लॉजिक भी इसके अंदर लगा सकते हैं बिना किसी देरी के। आई थिंक आपको ये लॉजिक क्लियर होगा। तो भाई आज जाओ, HomeWork Sheet मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, उसको जाके सॉल्व करो। मिलता हूं आपको नई वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।